हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? तो दोपहर को मैं फल फ्रूट लेकर आई थी, मम्मी जी के लिए चूड़ियाँ लेकर आई थी, बिंदी के पत्ते लेकर आई थी और सिंदूर लेकर आई थी और अपने लिए भी कुछ चूड़ियाँ लेकर आई थी। तो यहाँ उसके बाद मैं रसोई में देखो मेरे दोपहर के कितने सारे बर्तन इकट्ठे हो गए थे। एक्चुअली साथ ही साथ दो दो चार चार बर्तन होते हैं ना, इकट्ठे धो लो तो धो लो। अगर ये सोचोगे ना कि बाद में एक साथ धोगे तो बहुत सारे बर्तन हो जाते हैं। पर फिर भी मैंने कहा चलो कोई नहीं, लगे हाथों सारे बर्तन जल्दी जल्दी मैं धो लेती हूँ, क्योंकि फिर विहान के स्कूल से आने का समय हो जाएगा। उससे पहले मैं विहान के लिए खाना बना के रखती हूँ, दोपहर का लंच भी बना के रखती हूँ और ये बर्तन वगैरह धो के काम निपटा के रखती हूँ, क्योंकि फिर विहान को मुझे ट्यूशन का होमवर्क भी करवाना पड़ता है। और अभी तो विहान के दादी भी आए हुए हैं, तो विहान वैसे ही बहुत खुश रहता है। मतलब एक होता है ना, क्योंकि एक तो होता है देखो अकेला अकेला रहना, जैसे मेरे साथ अकेली मैं मैं रहती हूँ, एक कोई उसको भी दिखता है घर में तो उसका भी विहान का मन लगा रहता है। तो अभी देखो आज मैं, अभी सावन चल रहा है तो मैंने तो हरे रंग की इतनी सारी चूड़ियाँ खरीदी है ना, एक तो <clears throat> ये तो मेरे पास पहले की रखी हुई थी जो मैंने हाथों में पहनी हुई है। इसके अलावा आज मैंने प्लेन हरे रंग की चूड़ियाँ पहन ली है। कहते हैं वैसे भी सावन में अच्छी होती हैं हर, हरे रंग की, हरे रंग की, लाल रंग की, अलग अलग तरीके की कांच की चूड़ियाँ पहननी चाहिए। तो मैं तो चौबीस चूड़ियाँ पहनती हूँ अब कम से कम, मतलब चौबीस पच्चीस चूड़ियों का पूरा सेट लेकर आती हूँ। बारह चूड़ियाँ एक हाथ में पहन लेती हूँ, बारह दूसरे हाथ में पहन लेती हूँ। और अभी ये ब्लैक कलर का सूट आप लोग भी मुझे लग रहा है कि कहना चाहते हो ना कि क्या एक ही सूट बार बार पहनती रहती है, तो मैं भी सोच रही हूँ। एक्चुअली मेरा वज़न बढ़ गया ना, उसकी वजह से मेरे जो पुराने सूट थे जो मुझे पहले सही आते थे वो मेरे हो गए टाइट। तो अब मैं सोच रही हूँ कि मैं कुछ सूट ना सिलवा लेती हूँ, सलवार सूट सिलवाऊंगी मैं, कमीज़ में लंबी रखूँगी एकदम लॉन्ग में, क्योंकि मेरे से ना पता है क्या है, पजामी इसलिए नहीं सिलवाऊंगी क्योंकि मेरे से ना रेडीमेड पजामियाँ ही मुझे अच्छी लगती है, जो मतलब आती है जैसे लायरा वगैरह की, मुझे वो मतलब जो सिलाई वाली जो पजामियाँ होती है ना वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आती हैं, अच्छी नहीं लगती है मुझे। और मेरे को ना नाड़े नाड़ा बांधना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, जैसे सलवार में मैं तो ना बोल के आऊँगी, मैं मतलब जहाँ से भी सिलाई करवाऊंगी कि सलवार में ना नाड़े की जगह ना इलास्टिक ही डाल दे मेरा मतलब साइज़ बना के, क्योंकि मैं इलास्टिक वाली ही पसंद करती हूँ। जैसे पजामे में होती है ना इलास्टिक, उस तरीके से ही मुझे अच्छी लगती है। बाकी अगर सोच रही हूँ मैं काम करूँगी ना, मैं पजामे ही बनवा लूँगी नीचे, जैसे कमीज़ ऊपर कमीज़ नीचे प्लाजो सिलवा लूँगी, वो ज़्यादा मुझे बेटर लगता है। प्लाजो पहनना मुझे कंफर्टेबल भी लगता है, क्योंकि सलवार भी मुझे आदत नहीं है पहनने की, आप भी देख ही सकते हो वीडियो में कहाँ पहनती हूँ।
इतनी ज़्यादा। तो यहाँ पे देखो सारे बर्तन हो गए थे और आपके कमेंट्स आ रहे थे कि आप अपनी सासू माँ को कहीं घुमाने क्यों नहीं लेकर जा रहे हो? तो देखिए जल्दी घुमाने लेकर जाऊँगी और आज भी लेकर गई हूँ। एक्चुअली देखो, विहान और मैं और मम्मी जी, हम तीन लोग तो आराम से बाइक पे भी चले जाते हैं। मैं, मेरी आदत, पहले मैं अकेली बाइक चलाती थी, लेकिन अब मेरी आदत बन गई है। अब जैसे मम्मी जी, जैसे मम्मी होती है, मेरी मम्मी होती है, मैं पीछे बैठा के ना चला लेती हूँ। मेरी आदत पता है कैसे बनी? मेरी आदत है लिफ्ट देने की। मैं जहाँ भी जाती हूँ ना, जैसे अपना मतलब हाईवे है हमारा घर की तरफ़ तो रास्ते में कोई ना कोई लेडीज़ मुझसे लिफ्ट मांग ही लेती है और फिर मैं उनको लिफ्ट देती हूँ, पीछे बैठा के बाइक चलाती हूँ तो मैं इतने टाइम से ऐसा कर रही हूँ ना, पिछले दस महीने से तो अब तो मेरे को आदत हो गई है बहुत अच्छे से। और ये देखिए जी, सारे बर्तन मैंने धो दिए हैं। तो बर्तन धोना तो देखिए मुझे बहुत पसंद होता है, पसंद है। इवन हर एक लेडीज़ को पसंद होता है। बर्तन धोना ना एक होता नहीं है, टाइम पास अच्छा हो जाता है। पंद्रह बीस मिनट में फटाफट धो दिए मैंने। उसके बाद यहाँ देखिए बाइक पे पार्क कर दी थी मैंने और मैं मम्मी जी के साथ यहाँ आ गई थी बच्चों की दुकान पे, क्योंकि आपको बताया था मैंने, इनके पापा जी मतलब मेरे ससुर जी पाँच सौ रुपये देकर गए थे मेरी सास को। विहान को कि कुछ ड्रेसेस वगैरह दिलवा दियो, कपड़े दिलवा दियो तो मैं कपड़ों की दुकान पे लेकर आई थी। और आज पता है क्या हुआ, इस वीडियो में ना मैंने पहले ना मतलब मैं जब इसका मतलब मैंने बस ये वीडियो वीडियो डाला था ना तो उसमें गलती से ना मेरी सास आ गए थे वीडियो में। मतलब मेरा ध्यान नहीं था मतलब फिर बाद में जब मैं फिर से एडिटिंग में थोड़ा देखने लगी ना तो मेरा ध्यान चला गया, अदरवाइज़ गलती से मुझे पता भी नहीं चलता और वो चले जाते। मतलब वीडियो में आ जाते हैं इनकी मम्मी। तो इससे क्या है ना, फिर मैंने फटाफट कट लगाया वहाँ से, क्योंकि मैं साइड में जब मैंने कैमरा घुमाया था ना इधर से, जैसे विहान को देख के उस दूसरी तरफ़ तो गलती से मैं इनकी मम्मी आ गए थे कैमरे में। फिर मैंने वो पार्ट हटा दिया वीडियो में से, क्योंकि देखो यार, मैं नहीं चाहती यार कि घर में कलेश हो, झगड़ा हो, इस बात पे कितनी टेंशन हो जाएगी, आप सोचो ना। <clears throat> क्योंकि देखिए माँ बाप को तो बच्चों के हिसाब से ही चलना पड़ता है, आप समझ ही सकते हो। तो वही है ना, इसीलिए बस वो नहीं चाहते तो मैं भी ज़बरदस्ती नहीं कर रही हूँ। बट ये है कि मैं आप लोगों को बता देती हूँ, जैसे वो क्या बोल रहे हैं, क्या कह रहे हैं मुझे। इस तरीके से थोड़ी थोड़ी बातें मतलब आप, आपके साथ अपनी लाइफ तो मैं शेयर कर ही सकती हूँ। तो यहाँ पे देखिए जी यहाँ पे ना एक तो मतलब मैंने मैंने ये मैंने ही फ़ैसला लिया था, मैंने इनसे पूछा था मम्मी जी से कि मम्मी जी एक फ़ौजी वाली पैंट विहान खुश होके पहनता है, एक ले लूँ इस तरीके की पैंट मतलब जो वो दिलवाने वाले थे उनमें से। तो बोलते हाँ देख ले जो तेरे को सही लगे। उन्होंने वो कह रहे थे मैं एक जन्माष्टमी के लिए जैसे होता नहीं है कि कृष्ण जी की ड्रेस तो मैं ख़रीदूँगी, मेरी सास बोलती विहान के लिए, और तू देख ले। तो मैं भी ज़्यादा खर्चा उनका देखो करवाना नहीं चाहती थी। मैंने कहा बस मैं ज़्यादा नहीं लूँगी, एक पैंट पैंट ले लूँगी विहान के लिए। मैंने इनको यही बोला इनकी मम्मी को कि उसके पास कपड़े हैं, कपड़ों की कमी नहीं है, फ़िलहाल गर्मियों के कपड़ों की तो कमी नहीं है, सर्दियों के बाद में की बात देखेंगे। तो ये देखो साइज़ छोटा लगा मुझे, फिर मैंने I think छब्बीस साइज़ ख़रीदा या अट्ठाईस, देखना पड़ेगा मेरे को, अभी मेरे को भी ध्यान नहीं आ रहा मैंने छब्बीस लिया या अट्ठाईस, मतलब शायद मैंने अट्ठाईस लिया है साइज़ विहान का ना, बच्चों वाला अट्ठाईस, वो विहान के बल्कि एकदम सही आया है। मतलब ऐसा नहीं है कि आप सोचोगे ना कि छोटा पड़ा है या कुछ है, तो विहान के ट्वेंटी एट तक आ जाता है, क्योंकि विहान की लंबाई है ना, तो बिल्कुल पहनने आने के बाद बिल्कुल सही से पजामा आई है पैंट, मतलब इन गर्मियों में आ जाएगी। और विहान को ये पसंद भी आ रही थी। तो ये देखो ये ढाई सौ रुपये की थी, टू फिफ्टी रुपीज़ की ये एक पैंट जो कि ख़रीदी। उसके बाद ये देख लीजिए, ये कृष्ण जी की ड्रेस ख़रीदी थी, इसको मैं पैकिंग में ही आप लोगों को दिखा रही हूँ। ये देखो इस तरीके से इसमें एक बांसुरी मिली थी, गले में पहनने की माला भी मिली थी, बट वो जो माला थी वो भी हाथ से गलती से टूट गई, उसने हाथ से खींच ली गलती से और फिर रोने लग गया, मेरी माला ठीक करके दो, ठीक करके दो। सो सारे मोती चुगे बैठ के, मैंने कहा मैं धागे में पिरो के फिर से बना दूंगी। और ये देखो जी कैसी लग रही है, है ना, अच्छा लग रहा है ना। इसकी तो मैंने शॉर्ट वीडियो भी डाली है विहान की, ये ड्रेस पहनाने के बाद, आपने नहीं देखी तो देख लीजिएगा। साथ में देखो मुकुट भी था इसमें, मोर पंख भी था, कानों में पहनने के भी थे, तो इस तरीके से थोड़ी सी ज्वेलरी भी थी इसमें बच्चे की। तो मैंने कहा चलो ये वाली ड्रेसेस होगी, मैं और कुछ नहीं लूँगी, अब हम चलते हैं। और मैंने आज माथे में बिंदी लगाई थी ना, देखो इस तरीके से, तो जो मतलब जहाँ से मैं पेट्रोल भरवाती हूँ ना, उन्होंने ही मेरे को बोल दिया आज तो लुक ही चेंज हो रही है, आज तो अलग लग रहे हो आप, ऐसे बोला मुझे। तो बस देखो हाथों में चूड़ियाँ थी पहन रखी थी और माथे में बिंदी, मतलब इतने में ही मैं इतनी नोटिस हो गई, क्योंकि मैं एक करीबन एक साल से उस मतलब जा रही थी, मतलब दस महीने से पेट्रोल भरवाने के लिए, और वहाँ जाती थी तो मेरे मैं सिंपल सी ही रहती थी, हाथों में कुछ नहीं होता था मेरे, और बिंदी वगैरह भी कुछ भी नहीं। तो कल मैंने एकदम से जैसे हाथ माथे में बिंदी लगाई रखी थी, हाथों में जैसे चूड़ियाँ भी पहन रखी थी, मम्मी जी के साथ थी, तो उन्होंने एकदम से ध्यान गया उनका, तो वो बोलते आज क्या बात है, आज तो बिल्कुल चेंज लग रहे हो, बदले बदले लग रहे हो, ऐसे बोला मुझे। तो फिर मैंने कहा हाँ बस। तो यहाँ पे देखिए <coughs> मेरे को ना नोटिस तो करते हैं, जैसे मैं कई बार तैयार होती हूँ ना, जैसे मान लो मैं साड़ी भी पहनती हूँ ना, तो पड़ोस में से भी मेरे को इतने कॉम्प्लीमेंट्स मिलते हैं। मतलब सही में अगर मैं जैसे साड़ी वाड़ी पहन के रील्स बनाने के लिए भी साड़ियाँ पहन लेती हूँ ना कई बार, तो मुझे पड़ोस में पड़ोसी बोलने लग जाते हैं, सब नोटिस करते हैं मेरे को। मतलब आंटी आंटी लोग बाहर खड़े होके मुझे देखने लग जाते हैं, मतलब मुझे इशारा करके बोलते भी हैं कि अच्छी लग रही है। फिर मैं रील्स बनाती हूँ तो देखते भी हैं, तो इस तरीके से मैं वो बोलते हैं, मेरे मेरे को बोल भी देते हैं मुंह पे कि अच्छी लग रही है आज, इस तरीके से।
तारीफ़ भी करते हैं अच्छे से, पर अदर क्योंकि मैं आदत नहीं है ना पड़ोसियों को भी मुझे इतना तैयार होके देखने की, वो भी मेरे को क्या है ना पजामे टी शर्ट में ही ज़्यादा देखते हैं। तो एकदम से अगर मैं सूट पहनती हूँ या एकदम से मैं साड़ी पहन के कुछ आती हूँ, क्योंकि इतना ड्रेसअप मैं कभी होती नहीं हूँ पड़ोस में, पर जब होती हूँ तो मेरे एकदम से सब का ध्यान मेरी तरफ चला जाता है फिर। तो ये देखिए जी, ये ड्रेस भी देखो, I think ये छब्बीस नंबर ली थी, बट ये पूरी साइज़ की आई है, ये इस इस बार आ जाएगी। तो मेरी यही रहता है, देखो हर साल बच्चे के लिए एक बार कृष्ण जी की ड्रेस तो ऐसा है, मैं हर साल ही, मैं वैसे मैं ख़रीदती हूँ, इस बार उन्होंने ख़रीद दी विहान की दादी ने, अदरवाइज़ मैं भी लेती हूँ, आपको मालूम ही है, क्योंकि हम जन्माष्टमी पे ना मैं बच्चे को कृष्ण का रूप में मतलब इस तरीके से तैयार तो करती हूँ, और विहान को कपड़े वगैरह पहनने का तो शौक़ बहुत ही ज़्यादा है, आप जानते ही हो। ये देखो मैं इसमें बांसुरी भी मिली थी, और ये एक ना दुपट्टा था, जैसे आप कृष्ण जी बनाते हो ना, तो बस मेरी सास तो मैं यही बात बता रही थी यहाँ पे ना विहान को देख के इतनी इमोशनल हो गई थी, क्योंकि देखो वो देखो लालच होता है, देखो उनको पोते का लालच तो ज़िंदगी भर रहेगा, मतलब वो उनके मन में ये चीज़ तो रहेगी कि काश विहान हमें मिल जाए, ऐसा होता ही है ना, आप समझ ही सकते हो। क्योंकि देखिए कल मुझे कमेंट भी आ रहे थे, बोलते कि ना क्या, मैंने यही बात बताई थी कि ना देखो वो उन, वो विहान को तो रखने के लिए तैयार है, उन विहान के लिए तो कोई मना नहीं है उनको कि पोते के लिए, कि पोते के लिए मना करते हो कि हम पोते को नहीं रखेंगे। वो ये कहते हैं कि पोता हमें दे दे, हम पोते का सब कुछ करेंगे, हम पोते को पढ़ा लिखा भी खुद देंगे, मतलब ये नहीं कहते कि मेरे से पैसे लेंगे, फिर कह रहे हैं कि इसका तो हम सब कुछ कर देंगे, पोते को अगर हमें दे देगी तो हम कर देंगे सारा, ये बात बोलते हैं। बस वो कहते हैं कि वो ना उनकी मजबूरी है, वो मुझे नहीं रख सकते हैं, मतलब वहाँ पर शुरू से उन्होंने यही बात कहते हैं, वो बोलते हैं कि हम नहीं रख सकते, तुझे नहीं रख सकते, लेकिन विहान को रख लेंगे, पोते को रख लेंगे हम, अगर पोते को देगी तो हम उसका पूरा कर सब कुछ कर देंगे, उसका जो हमें करना होगा सारी जिम्मेदारियां निभा देंगे पोते की। बट वही है ना, वहाँ पे ही प्रॉब्लम आ जाती है कि मैं विहान को तो दे नहीं सकती उनको, क्योंकि यार मैं कैसे रहूँगी अकेली बिना बच्चे के, आप ही सोचिए ना, मेरा एक ही है और फिर मेरे हस्बैंड की भी डेथ हो गई है, तो अब ये बताओ कि मैं भी तो विहान को देख के ही तो लाइफ जी रही हूँ ना, फिर मैं कैसे रहूँगी विहान के बिना, मैं तो एक घंटे के लिए भी नहीं रह सकती बच्चे के बिना। तो ये बात है। देखो यार लोग ना पता है क्या, ये बात भी कहीं ना कहीं देखो उनकी भी जायज़ है कि ना लोग ना मतलब देखो अगर अब जैसे ना मतलब लोग भी तो नहीं जीने देते ना, मतलब अब वो लोग यही कहते हैं कि हम हमें ना समाज में ही रहना है, इस समाज को देख के चलना है, और हम इस समाज में ना हम एक छोटी उम्र की विधवा बहू को अपने घर में नहीं रख सकते हैं। उनकी यही बात होती है हमेशा, शुरू से ही उन्होंने यही बात बोली है कि हम कैसे रख लें जब हम बिना बेटे के हम बहू को मतलब इस तरीके से कैसे रख लें, इतनी छोटी उम्र में कैसे ले लें हम जिम्मेदारी बहू की, मतलब इतनी छोटी उम्र में। तो इस बात पे वो कहते हैं कि या तो मायके में ही रह ले, उस टाइम भी यही बोला था उन्होंने कि मायके में ही रह के बच्चा पाल ले।
तो उनका ये कहना है कि देखो कल को हमें कुछ भी मतलब हमारे ऊपर कुछ बात आई या कुछ आई, वो नहीं बोलते, हमारी भी वो कहते हैं कि सीधा कि देखो हमने तेरे को नहीं छोड़ा, हम तो रखते तेरे को अगर हमारा बेटा जीता रहता तो, बट अब हमारा बेटा ही नहीं है बीच में, तो अब हम कैसे रखें तुझे, ये बात है। तो वो नहीं रख सकते हैं। और फिर यार आप भी समझ ही सकते हो ना, बेटे बहू का घर है वहाँ पे भी उनका, तो अब देखो ना, अब मेरा तो उनका क्या भरोसा है, अब मेरा मेरा मेरे पे थोड़ी उनका कुछ ऐसा है भरोसा है उन, उनको मेरे ऊपर, मेरे सास ससुर को। लेकिन अब उनको तो अब दूसरी के साथ ही रहना है ना, अब वो चीज़ भी समझिए, उनके मन में भी ये चीज़ है कि क्या पता देखो हम निधि के उसमें रहेंगे फेवर में, क्या पता ये इसके पास तो क्या पता कल कोई चली भी जाए, है ना, ऐसे उनके मन में चीज़ आती है। बट हम, हम हमारा हमारा जो भी है करेगी तो दूसरी ना, दूसरी बहू है, वही हमारी सेवा पानी, वही सब कुछ करेगी, वही हमारे साथ रहने लग रही है, वह वही हमारा बेटा है, तो हमें उन्हीं के हिसाब से चलना है अपनी ज़िंदगी में। तो वही बात हो जाती है देखिए। तो उनकी बात भी देखो यही है जो मैंने आपको बता दी। उन्होंने कहा है कि देखो बेटा जीता रहता, उन वो कहते हैं कि हमने तेरे को दूर नहीं किया, भगवान ने दूर किया है। अगर भगवान ने, भगवान ना छीनते अगर हम हमसे बड़ा बेटा हमारा, तो हम तेरे को अपने घर में पूरी ज़िंदगी रखते। बट जब हमारा बेटा ही चला गया, जिसके लिए वजह से हम लेके आए थे बहू, तो अब हम आ, आ, कैसे रखें तुझे, वो बात है, बस यही बात है। तो बस इसमें अब मैं भी क्या करूँ, मैं भी सुन लेती हूँ। मैंने कहा चलो ठीक है कोई बात नहीं। देखो मैं भी मतलब अब वही चीज़ है ना, बीच में कड़ी टूट जाती है, तो बस मैं भी वही है कंडीशन यहीं आके खत रुक जाते हैं। फिर मैं भी मेरी सास को यही कह रही थी कि देखो फिर भाई ठीक है, दूर रह रहा है पोता, मैं पाल तो अच्छे से रही हूँ विहान को, सब कुछ कर ही रही हूँ विहान का, पढ़ाई लिखाई भी कर रही हूँ, करवा रही हूँ, ट्यूशन भी भेजती हूँ, कपड़े लत्ते सब कुछ कर ही रही हूँ, तो कोई भी नहीं, क्या यहाँ पले वहाँ पले क्या फ़र्क पड़ता है, बच्चा है है ना। माँ अच्छे से पाल लेती है वैसे भी बच्चे को, माँ माँ पूरा ध्यान रखती हूँ मैं वैसे भी विहान का मैं। तो बस यही चीज़ें होती है। देखो कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं, हम क्या कह सकते हैं अब, ना मैं उनको गलत बोल सकती ना वो मुझे गलत बोल सकते, क्योंकि देखो वक्त की मार है, है ना जी। वक्त ने, टाइम ने ऐसा कुछ दिखा दिया, समय ऐसा दिखा दिया कि बस रिश्ते, कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं वो मतलब टूट ही जाते हैं ना चाहते हुए भी, यार समय तुड़वा देता है वो कुछ रिश्ते। तो बस यहाँ मैं आपको अपनी चूड़ियाँ दिखा रही थी, अपने हाथों में पहनी हुई, जो मैंने हरे रंग की पहनी हुई है। बट चलो कोई नहीं, देखो अब आगे की सोचनी चाहिए। मैंने तो यही बोला कि जब आपका मन करे आप यहाँ आके मिल के चले जाया करो, जैसे अभी आए हो वैसे ही आ जाया करो, मेरे को तो कोई भी दिक्कत नहीं है, आप चाहे कभी आओ।